आजकल किसी से भी पूछ लो और क्या खाएगा, french fry खाऊंगा, फ्रेंच, यार ये है क्या, क्या तोप है। मैं आप लोगों को crispy french fry कैसे बनाते हैं वो मैं आप लोगों के साथ आज शेयर करने वाला हूँ, तो वीडियो में बने रहिएगा, ठीक है। बहुत मस्त रेसिपी और सिंपल है, बहुत सिंपल है, हैं? तो बिल्कुल भी टेंशन लेने वाली नहीं है कि बहुत सारी चीज़ें इसमें, अ, लगेंगी, बहुत सिंपल रेसिपी है, ठीक है। तो अब सबसे पहले आलू लेना है, आलू को गंजा करना है। आलू ना लंबे टाइप के लेने हैं और ये चारों साइड से थोड़े-थोड़े आपको कट कर देना है। इन शॉर्ट कि आपको स्क्वायर शेप देने की कोशिश करनी है, तो थोड़े-थोड़े आपको कट करने होंगे ताकि स्क्वायर शेप में आ जाए। अब क्या करना है, आपको इक्वल साइज के इसके पीसेस कट करने हैं, मतलब सेम साइज के ऐसे मोटाई में पीसेस कट करने हैं। अब एक आलू के चार पीसेस भी हो सकते हैं, पाँच भी हो सकते हैं, तीन भी हो सकते हैं। अब उन्हीं पीसेस के आपको लंबे लंबे ऐसे french fry जैसे लंबे होते हैं ना, मतलब समझ गए हो ना तुम लोग, ये देखो, ये देखो, गुजरना नहीं है, खाना है, ठीक है। अब पानी लेना है गरम, उसमें ये सब डाल देना है। अब एक नीचे गिर गया, उसकी आप टेंशन मत लीजिए, मैं कर दूंगा बाद में, डाल दूंगा, काहे टेंशन आ रहे हो, हैं? ये डाल देंगे हम इसमें, नमक डाल देंगे इसमें। और मतलब ऐसा नहीं है कि मैं बहुत सारा वो बताऊंगा आप लोगों को, घड़ी देख लेना, घड़ी से चार मिनट इसको बॉईल करना हाई फ्लेम पे, छान के निकाल लेना और सीधे ठंडा पानी में इसको पेल मतलब फेंक दे, डाल देना। हम्म अब ठंडे पानी में थोड़ा देर ठंडाने देना, फिर ठंडे पानी में से इसको निकाल लेना। निकालने के बाद एक पतीले में या किसी भी चीज़ में इसको रख लेना। मैंने फिर से वही पतीला धो के उसी में इसको फिर से ट्रांसफ़र कर दिया है। अब इसमें ज़रा सा लाल मिर्च डालना है, अब चौथाई चम्मच, ये कुछ नहीं, ज़रा सा कलर आने के लिए। ब्लैक पेपर पाउडर चौथाई चम्मच डालना है, कुत्ते भौंकने लगे हैं, ठीक है। और इसमें थोड़ा सा आपको हरा धनिया चॉप करके डाल देना है। यह है कॉर्नफ्लोर, तीन चम्मच मैंने अभी कॉर्नफ्लोर डाला है। आपको ऐसे कॉर्नफ्लोर डाल के हिलाना है, जितना आप हिलाएंगे उतना अच्छा रहेगा, क्योंकि इस पर कोटिंग आ जाएगी ना हिलाने से, हिलाना यहाँ ज़रूरी है, ठीक है। अब ये हिला लिया है, अब इसके ऊपर कोटिंग आ गई है। अब क्या करना है, अब छन्नी पे लेना है, जो एक्स्ट्रा होगा ना उसको झाड़ लीजिएगा थोड़ा सा, ऐसे मैंने झाड़ लिया है। अब हाई फ्लेम पे इसको इस पे हम डाल देंगे, फिर हाई फ्लेम पे डालने के बाद इसको फ्लेम कर देंगे मीडियम, पकने देंगे जब तक ये क्रिस्प ना हो जाए और हमारे आलू पक ना जाए। तीन मिनट लगते हैं, दो से तीन मिनट, ज़्यादा टाइम नहीं लगता है। बट मैं ऐसे चला चला के इसको पकाता रहा और बढ़िया से इसके ऊपर कलर भी आ गया, सुंदर लग रहा है देखने में। वो आपने french fry खाए होंगे ना, मैकडो मगडो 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 क्या बोलते हैं उसको, उसे बहुत अच्छा रहता है, चटपटा है, उसमें क्या स्वाद रहता है पता नहीं, बहुत, बहुत, बहुत डाल के देते हैं। सब्सक्राइब कर दो, ठीक है।